दोस्तों नमस्कार, राजनेता रुद्र ब्लॉग में आपका स्वागत है और आप इस वीडियो को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। आज हम गंगा यमुना सरस्वती के उद्गम स्थल के दर्शन करेंगे और माता गंगा का गौमुख से चलकर गंगा सागर तक का 2525 किलोमीटर का सफर दिखलाऊंगा। गंगा मैया विश्व की सबसे प्रसिद्ध पवित्र नदी है। यह बात के कई राज्यों से होकर करोड़ों लोगों का उद्धार करके और करोड़ों लोगों की मुक्ति देती है। हमें गंगोत्री, यमुनोत्री, सरस्वती में स्नान करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। माता सरस्वती का उद्गम स्थल माना गांव है, जो कि यहाँ आप पीछे देख रहे हैं। लोग कहते हैं कि माता सरस्वती के दर्शन नहीं होते, ये यही से माता लुप्त होकर प्रयागराज में भूतल में निकलती है, वहीं एहसास होता है और गंगा यमुना सरस्वती का संगम होता है, जो कि त्रिवेणी कहलाता है। अलकनंदा और भागीरथी संगम है, जो कि यहाँ से गंगा मैया का नाम मिलता है। यह देवप्रयाग है। फिर माता यहाँ देवप्रयाग से माता गंगा का नाम लेकर आगे चलती है और हरिद्वार में पहुंचती है। हरिद्वार में भी माता लाखों लोगों का उद्धार करती है और यहाँ बहुत लोगों को मुक्ति भी देते हैं। यहाँ महाकुंभ का मेला लगता है, जो कि बहुत ही सुंदर होता है। बारह साल में यहाँ हरिद्वार और गंगा के तट पर हरिद्वार और प्रयागराज में मेला लगता है, जो बहुत ही सुंदर लगता है। यहाँ ये प्रयागराज है, जो कि यहाँ गंगा यमुना सरस्वती तीनों का मिलन होता है और यहाँ भी हमने स्नान किया। ये मनाओ से छलांग लगाकर मैंने संगम के मध्य में बहुत स्नान किया और आनंद लिया।
कमाल कर दिया यार।
हमने यहाँ पर बड़े आनंद के साथ अपना मनोरंजन किया। फिर हम काशी पहुंचे। काशी में पहुंचकर हमने दक्षेश्वर घाट पर स्नान किया और जहां ब्रह्मा जी ने यज्ञ किया था और यहाँ पर अस्सी घाट भी है। यह घाट भी बहुत सुंदर है। लाखों लोगों का यहाँ पर आकर स्नान करते हैं और इस गंगा मैया में डुबकी लगाते हैं और यहाँ मोक्ष प्राप्त करते हैं। फिर हम गंगा सागर पहुंचे और हमने गंगा सागर में जाकर स्नान किया और माता गंगा भी गंगा सागर में विलय हो गई। कहते हैं गंगा सागर एक बार, सारे तीर्थ बारंबार, गंगा सागर एक बार, तीर गंगा सागर एक बार। यह राजा सगर के साठ हजार पुत्रों को भागीरथ ने मुक्ति दिलाई थी और यह यहाँ पर कपिल मुनि का मंदिर है। यहाँ मकर संक्रांति के दिन बहुत बड़ा मेला लगता है, जिसमें करोड़ों लोगों का आस्था में डुबकी लगाते हैं और अपने आप को धन्य करते हैं।